हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत बेहतर होंगे और बहुत बेहतर तरीके से आप लोग तैयारी करने लग रहे होंगे अपने पीजी एग्जाम्स की। आज की वीडियो के अंदर हम लोग डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर किस तरह से काउंसलिंग प्रोसेस चलती है आपके एग्जाम क्लियर होने के बाद। जी हाँ, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि अगर आप लोगों को काउंसलिंग की प्रोसेस के अंदर बैठना है तो सबसे पहले आप लोगों को CUET PG का एग्जाम देना पड़ेगा, उस एग्जाम को क्लियर करना पड़ेगा, आपको अच्छे मार्क्स स्कोर करने पड़ेंगे और उसके बाद आपको यूनिवर्सिटीज के अंदर अप्लाई करना पड़ेगा। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर किस तरह से सारी की सारी काउंसलिंग प्रोसेस जो है वो चलती है और क्या-क्या चीजें आप लोग को ध्यान में होनी चाहिए। तो अगर सबसे पहले बात की जाए तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप लोगों को जरूर कंसिडर करने चाहिए जब भी आप किसी भी काउंसलिंग प्रोसेस के लिए जाते हैं। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना चाहिए, आपको सबसे पहले online application cum counselling form जो है उसको फिल करना पड़ता है, राइट। अगर मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करता हूं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आपको CSAS portal के थ्रू आप लोग को सारी की सारी डिटेल्स को फिलअप करना होता है। तो सबसे पहले आप लोग क्या करते हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करते हैं और काउंसलिंग फॉर्म आप लोग इसे बोल लीजिए, आपको इस फॉर्म को पहले क्या करना पड़ता है, फिल करना पड़ता है। लेकिन काउंसलिंग फॉर्म को फिल करने से पहले आपके मार्क्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कि आप सब्जेक्ट के अंदर कितने मार्क्स स्कोर करने लग रहे हैं। जैसे कि इस बार अगर मैं इकोनॉमिक्स की बात करता हूं तो इकोनॉमिक्स के अंदर जो टोटल मार्क्स थे वो 280 प्लस थे, यानी कि जो भी बच्चा 280 प्लस मार्क्स लेने लग रहा है, जो कि यानी कि टॉपर के मार्क्स थे 280 प्लस, है ना। तो आप लोगों को एक स्पेसिफिक रेंज में आइडिया लग जाता है कि इस रेंज के अंदर मुझे उस कॉलेज के अंदर एडमिशन मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, online application cum counselling form को फिल करना है, राइट। इसको फिल करने के बाद आप क्या करेंगे, preference filling and programme selection, आप प्रेफरेंस भरेंगे, राइट। कौन से कॉलेज के अंदर आप लोग जाना चाहते हैं उसकी प्रेफरेंस भरेंगे, राइट। और आप कौन से प्रोग्राम के लिए जाना चाहते हैं, जैसे कि कोई बच्चा अगर एमए इकोनॉमिक्स करना चाहता है तो एमए इकोनॉमिक्स के अंदर कौन-कौन से कॉलेज जो है वो टॉप प्रेफरेंस के अंदर है, जो कॉलेज ज्यादा बेहतर होगा, जैसे कि दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स की अगर बात की जाए, अगर आप वहां से करना चाहते हैं तो वहां की नेचुरल सी बात है कट ऑफ ज्यादा जाने वाली है। तो आप प्रेफरेंस वाइज अपने मार्क्स को ध्यान में रखते हुए कॉलेज को क्या करने वाले हैं, फिल करने वाले हैं, राइट। और उसके बाद आप लोग को क्या किया जाएगा, सीट एलोकेशन और उससे रिलेटेड जो रूल्स हैं उनको ध्यान में रखना होगा, राइट। ये सारी की सारी प्रोसेस जब आप फिलअप कर देंगे उसके बाद आपको सीट एलोकेट होगी। उसके बाद आप लोग को क्या करना है, सब्सिक्वेंट राउंड्स ऑफ एलोकेशन चलेंगे। सब्सिक्वेंट राउंड ऑफ एलोकेशन का मतलब क्या है कि सर अगर आपके मार्क्स जो है वो थोड़े से कम है, हो सकता है कि फर्स्ट राउंड के अंदर आप लोगों को एडमिशन ना मिले, और डिपेंड करता है कि यूनिवर्सिटी के उस कॉलेज के अंदर सीट्स अवेलेबल है या फिर नहीं है, उनके बेसिस पर आपको राउंड वन, राउंड टू, राउंड थ्री तक हो सकता है कि वहां पर आप लोगों को वैकेंसी देखने को मिल जाए और आप लोग वहां पर अप्लाई कर सकें। तो ये राउंड्स के अंदर एलोकेशन दी जाएगी और इसकी एलोकेशन जो की जाएगी वो आपके मार्क्स के बेसिस पर होगी, जो भी मार्क्स आप लोग स्कोर करने लग रहे होंगे पर्टिकुलर डोमेन के अंदर। उसके बाद बात की जाती है हमारे अपग्रेड और फ्रीज। अपग्रेड और फ्रीज का मतलब क्या है भाई, आपने एक कॉलेज का एलोकेशन भर दिया, आप लोगों ने लिस्ट भर दी कि पहला कॉलेज जो है हमारा दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स है। अब आपका नंबर पड़ जाता है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आपके मार्क्स ज्यादा आए, आपके मार्क्स कम आए, तो उसके बेसिस पर आप लोग अपने कॉलेज को अपग्रेड कर सकते हैं और अगर आप दिए गए कॉलेज के साथ खुश हैं तो उसको फ्रीज कर सकते हैं। देन हमारे पास आता है optional cancellation of provisional allocation, right. आपको फिर डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिट कर रहे होते हैं। बात करेंगे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को वहां पर सबमिट करने होते हैं। आपको एलोकेशन किया जाता है वहां पर सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स को और आप प्रोविजनली एलोकेट कर दिया जाता है आपको कॉलेज को, और आप कॉलेज के अंदर प्रोविजनली एडमिट हो चुके होते हैं जब आप उन सारे डॉक्यूमेंट्स को भर देते हैं। फिर आपको क्या करना पड़ता है, फीस पे करनी पड़ती है और आपकी जो सीट है वो बुक हो जाती है उस कॉलेज के अंदर। लेकिन आप लोग चाहें तो उस सीट को क्या कर सकते हैं, कैंसिल भी कर सकते हैं एक प्रिस्क्राइब्ड टाइम तक। उसके बाद क्या करता है, seats and withdrawal of the admission by the candidates, है ना। तो सीट को आप फिल भी कर सकते हैं, आप चाहें तो सीट को छोड़ भी सकते हैं। अगर आपका किसी और जगह पर बेहतर कॉलेज के अंदर एडमिशन हो जाता है तो आप सीट को कैंसिल भी करवा सकते हैं एक प्रिस्क्राइब्ड स्टिपुलेटेड टाइम के अंदर। स्पॉट एडमिशन, आपकी एडमिशन हो जाती है। और टाई ब्रेकिंग रूल का मतलब है कि भाई अगर किसी का स्कोर आपके बराबर आने लग रहा है तो उस केस के अंदर किस हिसाब से आपकी एलोकेशन की जाएगी, किसको एडमिशन मिलेगी, किसको एडमिशन नहीं मिलेगी, उससे रिलेटेड यहां पर बात की जाती है। देन अगर मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की स्पेसिफिकली अगर बात करता हूं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर कॉमन सीट एलोकेशन सिस्टम है, CSAS पोर्टल आप लोग बोल लीजिए या फिर CSAS स्कीम है पीजी के लिए, जिसके थ्रू आप लोगों को एलोकेशन किया जाता है। उसके लिए आप लोगों को क्या करना पड़ता है, कॉमन सीट एलोकेशन सिस्टम के अंदर आप लोगों को सबसे पहले यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर अप्लाई करना पड़ता है। उसके बाद आपको प्रेफरेंस फिलिंग करनी पड़ती है, आपको प्रेफरेंस देनी पड़ती है कि आप कौन से कॉलेज को पहले प्रेफरेंस देना चाहते हैं। डिपेंड करता है कि कौन से कॉलेज के अंदर आपके कोर्सेज को करवाया जाता है। जैसे कि एमए इकोनॉमिक्स कुछ ही स्पेसिफिक कॉलेजेस हैं वो करवाते हैं, तो आपको उनको प्रेफरेंस में रखना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग आपको फिलअप करना पड़ेगा। लास्ट में एलोकेशन कम एडमिशन होगा, आपको लास्ट में क्या किया जाएगा, सीट्स को एलोकेट किया जाएगा आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग और फिर आपकी एडमिशन प्रोसेस उसके अंदर शुरू हो जाएगी। अब ये सारी प्रोसेस करते हुए आप लोग को क्या क्या डॉक्यूमेंट्स अपने पास रखने पड़ते हैं ताकि आप लोग को बिल्कुल भी दिक्कत ना आए अपनी काउंसलिंग प्रोसेस को पूरी तरह से करने में। तो सबसे पहले आपके पास होना चाहिए CUET PG का एडमिशन फॉर्म, क्लास टेंथ की मार्कशीट, क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट आप लोग के पास होनी चाहिए।
बैचलर डिग्री की मार्कशीट आप लोगों के पास होनी चाहिए, राइट। जो भी बच्चा पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए जाने लग रहा है तो नेचुरल सी बात है उसने कहीं ना कहीं ग्रेजुएशन ऑलरेडी करी हुई है, तो ग्रेजुएशन की मार्कशीट उसके पास होनी चाहिए। सीयूटी 2024 का स्कोर कार्ड आप लोगों के पास होना चाहिए। सीयूटी 2024 के अगर मैं स्पेसिफिकली बात करने लग रहा हूं तो सीयूटी 2024 का एडमिट कार्ड भी आप लोग के पास होना चाहिए। और लास्ट आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप लोग किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से अगर आप लोग बिलोंग करते हैं, एससी कैटेगरी से है, एसटी कैटेगरी से है, तो वो सारी चीजें आप लोग के पास जरूर होनी चाहिए। अब ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आप लोग के लिए जरूर लेकर आया यहाँ पर कि CUET PG 2024 सीट इनटेक कितनी है। अगर मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की स्पेसिफिकली बात करता हूं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर टोटल आप लोग को 9000 प्लस सीट्स देखने के लिए मिलती है पीजी कोर्सेज के अंदर, जिसके अंदर अलग-अलग कॉलेजेस के जो मार्क्स हैं, जो आप लोग के सीयूटी के अंदर मार्क्स हैं, उसके बेसिस पर आधारित किया जाता है कि आपको कौन सा कॉलेज जो है वो मिलने वाला है। इसका मतलब कि जो भी बच्चे ज़्यादा बेहतर तरीके से प्रिपरेशन की होगी उसने पूरे साल भर और जितने ज़्यादा बेहतर तरीके से सीयूटी के एग्जाम के अंदर स्कोर किया होगा उसको ज़्यादा अच्छा कॉलेज डेफिनेटली एलोकेट होने वाला है। सो आई होप आप सब लोगों को ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आप लोगों ने पूरी की पूरी प्रोसेस को इसके अंदर समझा कि कैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आप लोग क्या कर सकते हैं, अपनी काउंसलिंग प्रोसेस को फुलफिल कर सकते हैं और बेहतरीन कॉलेज के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। तो मिलते हैं आप सब लोगों के साथ इसी तरह की वीडियो के साथ। तब तक मैं आपका मेंटर प्रिंस ठाकुर आप सबसे कहता हूं जय हिंद।